Hello Factorians, स्वागत आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Fact Fiction पर आज हम आपको ना ही किसी बड़ी द्यात्याकार मशीन के बारे में बताएंगे और ना ही कोई electronic gadget की factory making process दिखाएंगे पता है क्यूं? क्यूंकि आज तो हम आपको ले चलेंगे Bollywood के गलियारों में और बताएंगे actresses की खुब सूरत हरी और लाल चूडियों के पीछे का राज समझे या समझाएं? अरे भाई, आज हम आपको बताने वाले हैं काच की चूडियों की factory making process के बारे में भारत में चूडियों के लिए famous फिरोजाबाद शहर में आखिर ये चूडियों फैक्टरियों में कैसे तयार करी जाती है और कितना महनत भरा workers का यहाँ पर काम होता है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपना शानदार चूडियों का factory making process दोस्तो, फिरोजाबाद भारत की एक ऐसी location है जहाँ पर पूरी दुनिया में सबसे ज़ादा चूडियों का काम होता रहता है और यहीं से बनने वाली हर तरह की काच की चूडियां पूरे देश के अलग-अलग हिस्सों में सप्लाई करी जाती है और यहीं से चूडियों का stock Bollywood के गलियारों में भी जाता है जिसे पहन कर हमारी Bollywood हसीनाएं कभी अपने रूठे हुए सजना को मनाने का काम करती हैं तो कभी नहीं लाल पीली चूडियों से उन्हें रिजहाने का काम करती हैं यह चूडियां हमारे घरों की महिलाओं से लेके फिल्मों तक की actresses और directors के बीच भी काफी famous है तभी तो इस पर कई Bollywood songs भी बन चुके हैं लेकिन इन खूबसूरत रंग बिरंगी चूडियों को बनाने के लिए mainly जिसकी आवशकता होती है वो है कांच लेकिन कांच से direct चूडिया नहीं बनती है बलकि पहले हमें इस कांच को भी factories में बनाना पड़ता है जिसके लिए हमें rate और सोडे की जरूरत पड़ती है तो factories में सबसे पहले rate को च्छानने का काम किया जाता है जहाँ पर इन rate को च्छानने के लिए एक बड़ी सी लोहे की जाली लगे हुए फ्रेम का इस्तमाल किया जाता है इस काम में भी dusting कापी होती है लेकिन अब यहाँ factories में मजदूरों का ये regular का काम होता है इसलिए इसके लिए ये जादा सुरक्षा रखने ही पाते हैं और कई बार सिर्फ एक कपड़े से ही नाक को ढखकर इस बालू को लोहे की जाली वाली फ्रेम की मदद से च्छानने का काम करते हैं यहाँ पर rate का एक बड़ा सा पाहर खड़ा रहता है जिससे इन मजदूरों के द्वारा च्छानने का काम किया जाता है ऐसा नहीं है कि rate को च्छानने का काम किसी एक दिन का process है क्योंकि उसके बाद काच की making complete हो जाती है बलकि एक तरफ इधर बालू और सोडे को आपस mix करके काच बना जाता है और दूसरी तरफ इन से चूडिया बनाने का काम भी शुरू रहता है इसलिए इन मजदूरों को बालू च्छानने का ये काम रोज करना पड़ता है अब बारी आती है सोडे की जहाँ पर बाल्टियों में सोडे को भरकर लाया जाता है और एक बड़े से चेंबर में पलट दिया जाता है यहाँ पर सोडे और रेट को मिलाने का रेशियो एक और दो का होता है यानि एक हिस्सा सोडे का तो दो हिस्सा रेट का अब इन दोनों के मिक्स्चर को एक बड़े से हैंडल लगे हुए फावडे जैसे दिखने वाले ओजार से अच्छे से आपस में मिक्स कर लिया जाता है अब जब एक बार ये मिक्सचर तयार हो जाता है तो इसे एक हैंडल वाले दूसरे ओजार की मदद से थोड़ा थोड़ा करके भट्टी में लेकर जाया जाता है यहां आप भट्टी को देखकर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि यह जब दिखने में इतनी बड़ी है तो इसका टेंपरेचर कितना ज्यादा रहता होगा तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि इस भट्टी का टेंपरेचर 1100 से 1200 डिगरी के आसपास होता है यानि अगर इस भट्टी में कोई इनसान गलती से चला भी जाना तो उसका क्या हाल होगा आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते अब रेत और सोडे के इस मिक्शर को इस भट्टी में डाल कर अच्छे से पकाया जाता है ताकि इसे आगे प्रोसेस कर दिया जाए इस भट्टी में इस मिक्शर को तो डाल ही दिया जाता है साथ ही ऐसी चूडियों को भी इसमें डाल दिया जाता है जो बनाते वक्त तूड गई थी या चूडियों की फाइनल मेकिंग के बाद जो खराब बच गई थी उन सब को एक बार फिर इसी भट्टी में डाल दिया जाता है ताकि उन्हें फिर से पिगला कर उनसे अच्छी और खोपसूरत चूडियां बनाई जा सके भट्टी में इस मिक्ष्चर को पकाने का काम लगभग 10 से 12 घंटों के लिए किया जाता है और इसके बाद बारी आती है इस पकी हुए मिश्चर को भट्टी से निकालने की जिसके लिए एक बार फिर ये ट्रेंड मश्दूर आगे आते हैं अब अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि इन्हें इसके लिए प्रॉपर कोई ट्रेंइंग दी गई है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है बलकि ये इन कामों को यहां पर रोज करते हुए ही सीख जाते हैं लेकिन बावजूर इसके इतना रिस्की होते हुए भी ये इस काम को जितनी फूर्ती और तेजी के साथ करते हैं न उसे देख कर आपको यही लगेगा कि इन्हें इसके लिए प्रॉपर ट्रेंड किया गया है अब यहां आप देखेंगे कि भट्टी में इतने घंटे पकने के बाद कांच तयार हो चुका है जिन्हें फाक्टरी के वरकस के द्वारा लोहे की रोट पर लपेट दिया जाता है और अब इस गरम कांच को उठा कर भट्टी से निकाल कर आगे प्रोसेस के लिए दे दिया जाता है यह इतना ज्यादा गरम होता है कि अगर गलती से भी किसे के ऊपर यह गिर जाए लेकिन फिर भी यहां बैठा मजदूर इन्हें एक खास तरह के आउजार से दबा कर एक खास शेप में लाने की कोशिश करता है ताकि कांच को आगे प्रोसेस करने में आसानी हो सके यहां उसे इस बात का विशेश ध्यान रखना होता है कि गलती से भी कहीं उससे ये गरम काच छून आ जाए नहीं तो उसका क्या हाल होगा शाद उसे खुद को भी नहीं पता हो सभी बारीकियों का ध्यान रखते हुए ये मजदूर इस कांच को आगे की तरफ दबा दबा कर एक अलग शेप में बना देते हैं अब जब एक बार ये खास तरह के शेप में बनकर तयार हो जाते हैं तो इन्हें थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया जाता है और जब ये थोड़ा और नॉर्मल हो जाते हैं तो इन्हें आगे प्रोसेस के लिए भेश दिया जाता है जहाँ पर इनकी कलरिंग करी जाती है यहाँ पर ठंडे किये हुए कांच को उस भटी के पास पहुँचाया जाता है जहाँ पर उस पर कलर की परत चड़ाई जाती है इसके लिए सबसे पहले लोहे की छड़ में फसे हुए कांच को नीचे रखकर उस पर भट्टी में गरम किये गए कलर को कांच के इस टुकड़े पर लगाया जाता है और उसे हर तरफ से कांच के टुकड़े पर फैलाने की कोशिश करी जाती है जब एक बार इन पे कलर चड़ जाता है तो अब इन्हें दूसरी भट्टी में डाल दिया जाता है ताकि इस पे लगा कलर अच्छे से पक जाए इस भट्टी का भी टेंपरेचर लगभग 1000 डिगरी के आसपास होता है यानि आप समझी सकते हैं जो मजदूर इन भट्टीयों के आसपास काम करते होंगे उनके लिए यहां काम करना कितना मुश्किल होता होगा लेकिन बावजूद इसके ये पूरी महनत और लगन के साथ इस काम को करते हैं अब इस प्रोसेस के बाद आप देख सकते हैं कि कांच के इस टुकड़े पर प्रॉपर कलर चड़ चुका है यहां पर कई अलग-अलग तर है कि अलग-अलग रंगो की चुड़ियों को बनाने के लिए अलग-अलग भट्टियां होती है जिनमें हमें जिस कलर की चुड़ी बनानी होती है उस कलर के भट्टी में कांच के इन टुकड़ों को डाल दिया जाता है जिस पर कलर चढ़ाने का काम किया जाता है जब एक बार इन पर कलर की लेयरिंग हो जाती है तो अब इन काच के टुकडों को एक भट्टी में डाला जाता है जहां पर ये काच के टुकडे पिगलते हुए एक रसी के रूप में लोहे की स्मोटी रोट पर निकलते जाते हैं और यहां से हमें हमारी चूडियों का थोड़ा थोड़ा शेप मिलने लगता है इस पर लिपटते टाइम तो ये काच काफी गर्म होते हैं लेकिन धीरे धीरे करके ये ठंडा भी होने लगता है और लोहे की रोट पर लिपटता रहता है जब एक बार ये लोहे की रोट पर पूरी तरह से लिपट जाता है तो इसे अब रोट से उतार लिया जाता है और निकाल कर रख लिया जाता है लेकिन अगर आप इन चूडियों को ध्यान से देखेंगे ना तो आपको ये समझते देर नहीं लगेगी कि ये चूड़ियां अभी भी आपस में जुड़ी हुई है यानि अभी इन्हें एक दूसरे से अलग करने का काम बाकी है आगे के प्रसेस में इसे एक वरकर के द्वारा ब्लेट चला कर एक दूसरे से अलग कर दिया जाता है और दूसरे वरकर को दे दिया जाता है और इन्हें बैट कर इखटा करते हैं और इनका गुच्छा तयार करते हैं जिसे आगे भेज दिया जाता है मार्केट में बिखने के लिए तो बेशक ये चूड़ियां दिखने में बेहत सिंपल सी लगती हैं लेकिन इसका फैक्टरी प्रोसेस कितने स्टेप से होकर गुजरता है ये आपने हमारी वीडियो में देखा ही लेकिन ये चूड़िया बहुत ही नाजुक होती हैं उमीद है आपने चूड़ियों के फैक्टरी मेंकिंग प्रोसेस की पूरी विधी को अच्छी से समझ लिया होगा लेकिन हाँ इससे खुद घरने बनाने मत बैट जाईएगा क्योंकि ये बेहद ही खतरनाख है हमारी ये वीडियो सिर्फ इंफर्मेशन के लिए थी तो अगर आपने इस वीडियो को इंजॉय किया है और आपको इंफर्मेशन पसंद आई हो तो इसे जादा से जादा शेयर कर दीजी और वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारे चैनल फाक्ट फिक्शन को सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक के लिए दीजी अजाज़त बाबाए मिलेंगे आपसे अगली ही फिर किसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ